मोदी के खिलाफ क्या polarisation हो रहा है और ये पॉलिटिकल polarisation है जिसका जिक्र प्रधानमंत्री Narendra Modi ने कोच्चि में किया है। उन्होंने कहा मैं तो भ्रष्टाचार के खिलाफ मेरी सरकार काम कर रही है और जिन जिन भ्रष्टाचारियों के कोट अनकोट काम कर रही है वो सब एकजुट हो गए हैं। सारे खास मेहमान हमारे साथ बने हुए हैं। Sanjay Nirupam जी, क्या आप इसे पॉलिटिकल polarisation मानते हैं? भ्रष्टाचार की लड़ाई के खिलाफ सारे भ्रष्टाचारी एकजुट हो गए हैं, सीधा आरोप प्रधानमंत्री का विपक्ष पर।
देखिए, ये दुर्भाग्यपूर्ण बात है कि हर व्यक्ति को सत्ता में बने रहने के लिए या सत्ता में आने के लिए यह कहना पड़ता है कि हम भ्रष्टाचार के खिलाफ एक अभियान चला रहे हैं।
हम्म।
आम आदमी पार्टी जो पहले इंडिया अगेंस्ट करप्शन अभियान चलाती थी, उसने भ्रष्टाचार के खिलाफ अभियान शुरू किया था और आज सरकार में आने के बाद खुद भ्रष्टाचार के आरोपों के बीच घिरे हुए हैं।
हम्म।
प्रधानमंत्री मोदी को भी अपनी सरकार बचाने के लिए, अपनी सत्ता बचाने के लिए, सरकार चलाने के लिए, दोबारा वोट लेने के लिए यह दावा करते रहना है कि हम भ्रष्टाचार के खिलाफ अभियान चला रहे हैं और तमाम भ्रष्टाचारी एकजुट हो रहे हैं, पोलराइज हो रहे हैं। भ्रष्टाचार के खिलाफ एक्शन लेना गलत नहीं है, लेकिन सेलेक्टिव एटीट्यूड नहीं होना चाहिए। जहां जहां बीजेपी विरोधी सरकारें हैं वहीं पे ED और सीबीआई एक्टिव है, बाकी जगह जहां बीजेपी की सरकार है वहां पर ED कभी नहीं जाती।
हम्म।
बिहार में वर्षों से ईडीपी नहीं गई थी, ED नहीं गई थी लगभग एक डेढ़ साल दो साल से, लेकिन जैसे ही नीतीश कुमार ने सत्ता पलटी वहां पर सीबीआई पहुंच गया।
हम्म। हम्म।
आज अगर नीतीश कुमार प्रधानमंत्री बनने का ख्वाब रखते हैं और अपने आसपास एक polarisation करना चाहते हैं तो क्या कह रहे हैं कि देखो भ्रष्टाचार के खिलाफ एक polarisation हो रहा है, जो भ्रष्टाचारी पोलराइज हो रहे हैं मेरे खिलाफ। तो क्या नीतीश कुमार भ्रष्ट हैं? और अगर ये भ्रष्ट हैं या थे तो इनके साथ ढाई साल तक आप सरकार कैसे चला रहे थे? अभी इस बार और पहले भी कई बार आप सरकार उनके साथ बना चुके हैं।
हाँ।
उनको तो भारतीय जनता पार्टी ने दिल्ली में एनडीए की सरकार में मंत्री भी बनाया था। तो यह स्पष्ट करना पड़ेगा कि जो विरोधी है क्या वही सिर्फ भ्रष्ट है?
हाँ। सेलेक्टिव अप्रोच क्यों है भाई जफर इस्लाम साहब?
जो आपके समर्थक है वो भ्रष्ट नहीं है? बहुत सारे।
समर्थक आपके भ्रष्ट नहीं, विपक्ष भ्रष्टाचार में लिप्त है।
देखिए
ये लाल बत्ती ED की अचानक तभी क्यों लगबुझ लगबुझ होने लगती है जब कोई आपसे दूर जाता है?
देखिए, इस बात पे कोई सच्चाई नहीं है। मुकुल राय ज्वाइन किया था बीजेपी उन्होंने, तब भी उनके पास सीबीआई, उनको सीबीआई के पास जाना पड़ता था, उनको समन्स आते थे, बीजेपी में थे। अगर आपने क्राइम किया है तो आपको सीबीआई और ED और एजेंसीज अपना काम कर रही है। पहले प्रॉब्लम क्या थी, पहले की सरकारें जो थी यूपीए की सरकार, वहां उसमें हम नहीं कह रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट ने कहा था केज पैरेट, मतलब इनके इशारे पे नाचती थी वो। आज सीबीआई की और बाकी एजेंसीज जो ED हो वो भी, ये सारे एजेंसीज को जो काम करना चाहिए था, जिसके लिए वो, वो बनाई गई थी एजेंसीज, वो अपनी एजेंसियां अपना काम कर रही हैं बिना हस्तक्षेप के सरकार के, और उनको जो काम, जो रिस्पॉन्सिबिलिटी थी उसको डिस्चार्ज कर रहे हैं। ऐसे में भ्रष्टाचारियों को दिक्कत हो रही है, वो एकजुट होना चाहते हैं। अरे भाई, अगर आपको भारतीय भारतीय जनता पार्टी के बारे में किसी की शिकायत है, किसी पे लगता है कि उसने भ्रष्टाचार किया है, तो आप भी कोर्ट के दरवाजे खटखटाइए, उसके खिलाफ सबूत लेकर आइए। आप आप जानते हैं अच्छे से कि पहले के सरकारों में रोज न रोज स्कैम होता था, every second day scam unearth होता था।
हम्म।
अभी कोई नहीं, ना कोई ऐसा स्कैम है, ना कोई भ्रष्टाचार है, बल्कि एक आम जीवन में जो लोगों के लिए अच्छा काम होना चाहिए वो सरकार काम कर रही है। सरकार की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी सरकार पूरी कर रही है, और हमारा निश्चय है और हमारा कमिटमेंट है देश की जनता से कि भ्रष्टाचारियों के खिलाफ काम करेंगे और उनको अंजाम तक पहुंचाएंगे।
हाँ। Sanjay Nirupam कुछ कहना चाह रहे हैं। नहीं, वो भ्रष्टाचार के खिलाफ तो आपको काम करना ही चाहिए, लेकिन आपने बहुत स्मार्टली जफर इस्लाम साहब ये तो कहा कि उससे पहले भी सीबीआई के सामने मुकुल रॉय को पेश होना पड़ता था, उसके बाद वाली लाइन आप खा गए।
वो काम में एक साथ एकजुट हो जाए, जनता उनको जनता उनको हराएगी।
उसके बाद मैं मैं कोई खबर ढूंढ रही थी कि उसके बाद क्या ED या सीबीआई का छापा पड़ा है मुकुल रॉय के यहाँ, क्या उनसे पूछताछ के लिए उनको समन भेजा गया है, क्या वो कार्रवाई हो रही है, मैं जानना चाह रही थी, पर वो आप वो लाइन आपने बहुत स्मार्टली खा ली, उसका जवाब दे दीजिएगा।
नहीं बात बिल्कुल।
मजबूरी है, हम क्या करें?
क्या मजबूरी है मेरी बताइए, मैं अभी आपको बताती हूँ, मैं अभी आपको बताती हूँ कि मैंने।
आपकी मजबूरी को हमें सर है क्यों नहीं ललितपुर की बच्ची के साथ? आइए बोलिए ललितपुर।
ओए होए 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 होए, नमकीन के चटकारे लेते हुए टकटकी मार के डिबेट शो को पॉज रिपीट कर कर के देख रहे हैं जोगिंदर जी। इनकी तरह आप भी देखें अपनी फेवरेट डिबेट्स को रिपीट कर और डाउनलोड कीजिए ABPLIVE ऐप अपने स्मार्ट टीवी पर।
ABP न्यूज़ आपको रखे आगे।